स्वागत है तुम्ती रेक्रूट्मेंट इन्फो मदे तेरा तर्खिला MSBT चे वेबसाइड वर एक क्यारी फर्वर्वर्ड की नोटिफिकेशन आली होती यी नोटिफिकेशन आता तुम्हारा तुम्चा कॉलिज चे ग्रूपस वर सुद्धा आली लिया से आनि सर्वाना प्रश्ण पढ़ ला है कि क्यारी फर्वर्वर्ड चीजे रजिस्ट्रेशन आये क्षा साथी आये काया है तर या वीडियो मदे तुम्हें चे सर्वा प्रश्णां चे उत्तर देना रहे तर में तर नो MSBT चे एक रूल बूक आ है एक्जामिनेशन चे रिलेटेड आनि अड्मीशन चे रिलेटेड तर निया मा वलित RG4C एक टैप दिलेला है जा मदे अड्मीशन कशा प्रकारे गहा चाये परिक्षा कशा प्रकारे गहा चाये या बदल चे सर्वा रूल्स तर अमदे दिलेला है तर कोविट छा परिस्तिती मुडई एक्जाम जाले लनाई आई है काही विद्यार्ती अल क्लियर अस्तील आनि काही ज़्डेक बैक अस्तील तर ज़्या विद्यार्थ rif tycker覺 बैक आए तर तया विद्यार्ड लना आरेजी 747 नुसार carry forward या युजने अंतरगर उडिल वर्षत प्रवेश देना थे तु तर एथे देले प्रमानी carry forward ची जी कार्य प्रना लिया हे याचा संबंध फक्त कॉलेज वाले अन्छी आहे तुम्चा येचे शी काही ही संबंध नाहे तुम्चा येकिमाने संबंध आहे सरवात महत्वाचे मझचे याचा काला वधी हवकत गसा मंचे तुम्चा जवड थकत पाच दिवस आहे चाही जवड पास examination regulation साथी आनि या तस admission बदल है कही इति देले लिया है तर तुम्हीं इधे बगुशकता है इधे देले ले पार्ट 1 आर्जी आनि आर्जी फोर सी मैंज़े हे आर्जी फोर आनि हे सी तर यहाँ आर्जी कशा सी डिल करतो तर कंडीशन आफ Admissian to Church gave admission and stroke यह प्रप्रकार यह करते और यह इंशेर 8 सेमिस्टर पाइड मिटि निएर बोर्ष धित रेगुलर भुध ने नवाई टर्श सेक्ण्ड मधं विध्यार थी फ़र्द सेमिस्टर मध अनि 4 semester मदों 5th semester मदे गेले ले आहे तर त्या साथी हे काम कसा करेल है आपलेल बगाये तर सग्रत पहले आपला इलिजिबिलीटी बगाये ची है अधिकेटी असली बगाये चे तीसरे आनी चाउते semester मदे तुमाला परुंतो अधा काई जनांचे second semester चे सुद्धा बैक असली सब्जेक्ट, first semester चे सुद्धा बैक असली, third चे असली, combinedly चे असली किवान असली असली अही specific अधिकेटी ची कंडिशन दिले लिया है प्रत्यक semester वाइज तुमाला टोटल सब्जेक्ट की तिया है तै सेमिश्टर ला किमा त्या year ला जर तुमाला पाथ सब्जेक्ट असली तर तुमाला एक बैक असला तर चालेल, मंजे चार तुम्चे सब्जेक्ट लियर असने कर जे जर तुमाला फोर सेमिश्टर ला दाहा सब्जेक्ट असली तर तुम्चे साथ सब्जेक्ट अपएकि त्लियर असने आवशक आए आनी तीन सब्जेक्ट लेतर चाले परंतु जा विद्ध्यार्थेंचे आता तीन पिख्षा जास्त सब्जेक्ट पैक आहे 10 नक आए तर य तो जा उद्द्धर्थां चेए अडमिशन तो जा विद्धर्थां ना केड़ी फर्वर्वड चार सभजेक्ट इन दूसरा तीसरा साथ सेमिश्टर दाले लाएंग जा वाट इन सेमिश्टर दाले लाएंग आएग अचा शर्वान साथी में लुँड़न् चेवडे तुम्हाला अप्लिकेबल असते तैनना करीफ फरवर्ड ही लागुआ असे यादी तुम्हाला तुम्हा टीचर कडून मिडे लग तरही प्रोसीजर कशा प्रकारे पूर्णा कराई चैए हे पन आपन वीडियो माद बगना रहें चैप आपको सिर्णा कीवडियो माद ब्लाइ टाप अप्लिकेशन परमाश तो तुम्हाला पूर्न बरुन 17 गाश्ट 10 अजस्त धर्माश्ट कोलेज तुम्हाला सब्मिट कराई चाए ते पन डीडि सो बत मिडिगी तुम्हाला प्रकाइच याये पूर्चे यर साटी तर हु 15 15 सा डीडी एकस डीडी काड़ावा लगतो आनि OPC केटिंगीरी जर असेल तर 3000 रुपय सा एक ट्यूशन फीचा वेगड़ा डीडी आनि 15 15 सा वेगड़ा जरी अता हा डीडी गोंते नावन काड़ाया साय तर प्रिंसिपल गवर्मेंट पोल टेकनिक आनि तुमचे पोल टेकनिक चे नाव असेल कि वहां तुम्हाला जी नोटीस मिलेल त्या मदे दिलेलेस असेल पूर्ण डीटेल मदे तर ही प्रक्रिया तुम्हाला ऑनलाइन की वहां अफलेन या दोनी पद्धतीने पूर्ण करू शकता तुमचे प्रतिक कॉलेश तरावर गाइड केलेज़ेल तीथील आवेलेबल इणास्त्रुक्चर आनि बाकी गोश्टि वरुन ते ठरवतील अनलाइन की ऑफलेन पद्धतीने कशा प्रकारे पूर्ण कराई चाहे तर्मित्रादनों या वीडियो में तुम्हाला काही मदद मेड़ा लेसेल तर वीडियो ला लाइक आनी चानल ला सस्क्राइब करेला विश्रूना का धन्यवाद